नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को नए सब्जेक्ट के बारे में पढ़ाऊंगा जिसका नाम है सर्वे फर्स्ट। चलिए मैं स्टार्ट करता हूं। आज सबसे पहला टॉपिक कंपास। कंपास क्या होता है? कंपास एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम किसी भी सर्वे लाइन या किसी भी ऑब्जेक्ट के एंगुलर मेजरमेंट को फाइंड आउट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसको हिंदी में हम लोग दिक् सूचक बोलते हैं। कंपास जो जनरली यूज़ किया जाता है वो सर्वे लाइन को ड्रॉ करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपका कोई प्लॉट का एरिया है या जो भी एरिया है जिसका आप सर्वे करना चाहते हैं, उसमें आप लोगों ने अलग अलग पॉइंट डिसाइड कर लिए। उन सभी पॉइंट को मिलाने के लिए उन सभी पॉइंट की जो लाइन बनेंगी मिलाने के बाद उनके बीच में क्या एंगुलर मेजरमेंट है, क्या डिग्री है, ठीक है, उन सबको पता करने के लिए हम कंपास का यूज़ करते हैं। अब कंपास को जनरली हम दो टाइप से यूज़ कर लेते हैं, एक होता है हमारा मैग्नेटिक कंपास, दूसरा होता है हमारा ट्रफ कंपास। जब हम दो लाइनों के बीच का एंगल पता करते हैं यानी बियरिंग पता करते हैं तो उसमें हमें मैग्नेटिक कंपास का यूज़ करना पड़ता है किसी भी सर्वे लाइन की बियरिंग पता करने के लिए। और अगर हमें उस एरिया की नॉर्थ डायरेक्शन फाइंड आउट करनी है, उत्तर दिशा को पता लगाना है, तो उसके लिए हम ट्रफ कंपास का यूज़ करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे अब दिखाया, दोनों कंपास हैं, मैग्नेटिक एंड ट्रफ कंपास। तो दोनों का यूज आपको पता होना चाहिए क्या क्या होगा। इसी के ऊपर आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनेंगे, क्योंकि कंपास से बहुत सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनते हैं। अब इसके मेन पार्ट के बारे में बात कर लेते हैं। पहला पार्ट है इसका magnetic needle, pivot, graduated ring, eye vane, object vane, prism and sunglasses, lifting pin and lever, brake pin and spring brake, compass box and tripod. तो मैं सभी पार्ट के बारे में डिस्कस नहीं करूंगा, केवल जो इसके मेन पार्ट हैं उन्हीं के बारे में डिस्कस करूंगा और एग्जाम में ज़्यादातर उन्हीं पॉइंट से, उन्हीं पार्ट से ज़्यादातर पूछा जाएगा। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला पार्ट, थोड़ा हमें यहाँ पे इसकी इमेज के बारे में डिस्कस करना है। देखिए, इस जो कंपास हमारा होता है वो इस टाइप से दिखाई देता है। इसमें दोनों साइड में आपको ये ऊर्ध्वाधर पट्टियाँ दिखाई देंगी। अब एक पट्टी में क्या होगा, कुछ होल कटे हुए रहते हैं, ठीक है, और एक झिर्री कटी हुई रहती है। जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, एक छोटा सा होल है, एक फिर ये छोटा सा होल है, इसके नीचे भी छोटा सा होल है, ठीक है, और यहाँ पर भी होल है। तो ये होल कटे हुए होंगे और इसमें आपको ये वर्टिकल पट्टी भी दिखाई दे रही है। ये एक झिर्री जो कटी हुई है, जो काली टाइप की आपको दिख रही है, ये पट्टी दिखाई दे रही है। इस पट्टी को बोलते हैं हम लोग, नहीं, इस पूरे पार्ट को बोलते हैं हम लोग आई वेन, ठीक है। और इसके सामने वाली जो हमें पट्टी दिखाई देगी इसको बोलते हैं हम लोग ऑब्जेक्ट when. अब ये जो सबसे नीचे आपको दिख रहा है, ये बिल्कुल गोल सर्कुलर टाइप में, इसको बोलते हैं हम सर्कुलर मेटल बॉक्स। अब इसका डायमीटर बिल्कुल अलग-अलग होता है हर एक कंपास के लिए। जैसे कि दो कंपास होते हैं आपके, surveyor compass and prismatic compass, जिसको हम फील्ड में यूज़ करते हैं।
मैग्नेटिक बियरिंग पता करने के लिए। तो उसमें इस सर्कुलर बॉक्स की जो डायमेंशन है वो अलग-अलग रहती हैं। उन सभी डायमेंशन को मैं जब इनके ऊपर इंडिविजुअल वीडियो बनाऊंगा तभी बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं जस्ट एक इंट्रोडक्शन आप लोगों के लिए दे रहा हूँ सभी पार्ट्स के फंक्शन के बारे में कि हर एक पार्ट का क्या-क्या काम होता है। बीच में आपको मैग्नेटिक नीडल दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे आपको बबल ट्यूब दिखाई दे रही है। ये बबल ट्यूब हमारी कंपास में आपको अंदर भी लगी हुई दिखाई देंगी, जो प्रिज्मेटिक और surveyor compass आप लोगों ने अगर देखे होंगे कभी तो उसमें क्या होगा कि जो मैग्नेटिक इसमें जो बबल ट्यूब है वो इसके मिडल में आप लोगों को दिखाई देंगी। इसके बाद में इसके किनारे पर आप लोगों को ये दिख रहा है ग्रेजुएटेड रिंग है, एक सेकेंड, ये ग्रेजुएटेड रिंग है। इस पर क्या होगा, मिनट और डिग्री के निशान बने हुए होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला पार्ट है उसको बोलते हैं लोग मैग्नेटिक नीडल, इसको बोला जाता है चुंबकीय सुई। ये जो मैग्नेटिक नीडल है स्टील की बनी हुई होती है, ये थोड़ी लंबी होती है, पतली होती है और एक पिवोट पर टिकी हुई रहती है। यानी ये क्या होगा, एक कील होती है उस पर टिकी हुई रहेगी और वो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल प्लेन में बिल्कुल फ्रीली सस्पेंडेड करती है, यानी स्वच्छंद रूप से घूमती हुई रहती है। जब यह सुई स्थिर हो जाती है तो जिस डायरेक्शन में ये स्थिर हो जाएगी वही डायरेक्शन हमारी मैग्नेटिक नॉर्थ, नॉर्थ डायरेक्शन होती है, उसी को हम लोग बोलते हैं मैग्नेटिक मेरिडियन। तो मैग्नेटिक नीडल का यूज मैग्नेटिक मेरिडियन यानी नॉर्थ डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो हर पार्ट का आपको फंक्शन पता होना चाहिए कि हर पार्ट का क्या-क्या फंक्शन है। बस इसी से ज़्यादा, इतने ही पार्ट से आपके क्वेश्चन बनेंगे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपके नहीं बनेंगे। अगला है पिवोट। पिवोट क्या होगा, जब ये जो मैग्नेटिक नीडल है जिस सुई पर या जिस नोक पर टिकी हुई होती है उसी को हम पिवोट बोलते हैं। ये एक कील होती है जो कंपास बॉक्स के बिल्कुल सेंटर में लगी हुई होती है, उसी को हम लोग बोलेंगे पिवोट। इसी पर मैग्नेटिक नीडल बिल्कुल फ्रीली सस्पेंडेड करती रहती है, घूमती हुई रहती है। अगला पार्ट है आप लोगों का ग्रेजुएटेड रिंग। इसको हम अंशांकित चक्री भी बोलते हैं हिंदी में। ये एल्यूमिनियम की बनी हुई होती है और इस पर मिनट यानी 30 मिनट और डिग्री के निशान बने हुए होते हैं। अब ये निशान हमारे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होते हैं, यानी घड़ी की सुई की दिशा में होते हैं।
और ये जो निशान बने होंगे, जैसे मैंने बताया था कि मैग्नेटिक बियरिंग पता करने के लिए हम दो तरीके के कंपास यूज़ करते हैं, surveyor compass और prismatic compass. तो किसी किसी में क्या होता है कि ये निशान बिल्कुल सीधे बने हुए होते हैं और किसी कंपास में ये निशान बिल्कुल उल्टे हुए, उल्टे बने हुए होते हैं। तो जिसमें सीधे बने हुए होते हैं उसको बोलते हैं हम लोग surveyor compass, और जिसमें उल्टे बने हुए होते हैं उसको बोलते हैं हम लोग prismatic compass. तो ये सभी चीज़ें हम अगले वाले में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर केवल आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि ग्रेजुएटेड रिंग पर जो निशान बने हुए होते हैं वो मिनट और डिग्री के बने हुए होते हैं। जैसे यहाँ पर देख रहे होंगे आप लोग, यहाँ पर सुई है और यहाँ पर ये आपको निशान दिखाई दे रहे हैं, ये सभी निशान आपके मिनट और डिग्री के हैं। अगला इसका पार्ट है आई वेन. आई वेन क्या होता है, ये एक फाइन स्लिट होती है। यह एक सकरी ऊर्ध्वाधर पट्टी है जिसमें एक पतली झिर्री कटी हुई रहती है। यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये पतली झिर्री कटी हुई है, ठीक है। इसी झिर्री में हम लोग क्या करेंगे, आंख सटा करके ऑब्जेक्ट को साइड करते हैं। इसके बाद में क्या होगा, जैसे मान लीजिए prismatic compass होता है तो इसका साइज थोड़ा कम हो जाता है और उसी में प्रिज्म भी लगा होता है। उसको मैं अगली, अगली वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को, केवल यहाँ पे समझ लीजिए कितना। अब आई वेन में ये जो स्लिट कटी हुई है, ये जो पतली आप लोग वर्टिकल देख रहे हैं, ये यहाँ पर जो झिर्री कटी हुई है, इस झिर्री का ये काम है कि जब हम ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो ये ऑब्जेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड करती है। अगला है आपका ऑब्जेक्ट वेन. आई वेन के बिल्कुल जस्ट सामने जो आपको ऊर्ध्वाधर सक्रिय पट्टी दिखाई देगी उसको बोलते हैं हम लोग ऑब्जेक्ट वेन. इस ऑब्जेक्ट वेन में एक महीन बार लगा हुआ होगा, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं हॉर्स हेयर, यानी जो घोड़े का बाल होता है वो भी लगा रहता है। अगर घोड़े का बाल नहीं होगा तो इसमें महीन तार लगा होगा, ब्लैक थिन वायर लगा हुआ होगा। जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को साइड करेंगे तो ये स्लिट और इसमें जो वायर लगा हुआ है वो और ऑब्जेक्ट तीनों एक ही साइड में, यानी बिल्कुल एक ही सीध में होनी चाहिए। अगला है प्रिज्म। प्रिज्म का जो यूज है वो ये है कि जो ग्रेजुएटेड रिंग पर जो निशान होते हैं वो बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं, जो हमें आंखों से अच्छी तरीके से दिखाई नहीं देते हैं। तो इसको बड़ा करके देखने के लिए हम क्या करेंगे, प्रिज्म का इस्तेमाल कर देंगे। तो प्रिज्म का काम होता है मैग्नीफाई करना, किसी भी ग्रेजुएशन को बड़ा बना करके दिखाना। दूसरा इसका काम है कि जैसे prismatic compass होता है तो prismatic compass में जो इसकी जो ग्रेजुएटेड रिंग है उस पर जो निशान बने हुए होते हैं वो उल्टे बने हुए होते हैं। अब उल्टे निशानों को हम लोग नहीं पढ़ सकते आसानी से, तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए भी हम प्रिज्म का इस्तेमाल करते हैं। अब इस प्रिज्म में जो मिरर लगा होगा वो लगा होगा कॉन्वेक्स मिरर। अब उस कॉन्वेक्स मिरर की हेल्प से क्या होगा कि जो उस पर उल्टे निशान लिखे हुए हैं वो हमें बिल्कुल सीधे दिखाई देते हैं। तो ये दोनों इसके फंक्शन हैं प्रिज्म के।
तीसरा क्या है कि जिस कंपास में आपको प्रिज्म दिखाई दे जाए उसमें समझ जाना है कि ये कंपास हमारा क्या है, prismatic compass है। अगर प्रिज्म नहीं है तो वो कंपास कहलाता है हमारा surveyor compass. अगला पार्ट है आपका लिफ्टिंग पिन एंड लीवर। अक्सर क्या होता है कि जब हम कंपास का यूज़ नहीं करते हैं तब भी जो मैग्नेटिक नीडल है पिवोट के ऊपर इधर उधर मूवमेंट करती रहती है, घूमती रहती है। तो इधर उधर घूमने की वजह से, इधर उधर मूवमेंट करने की वजह से क्या होगा, जो पिवोट की जो कील है, जो उसकी नोक है, नोक घिसने लगती है। जब नोक घिसने लगेगी तो मैग्नेटिक नीडल का जो मैग्नेटिक इफेक्ट है वो क्या होता है, धीरे धीरे करके कम होने लगता है। तो इस मैग्नेटिक इफेक्ट को कम होने से रोकने के लिए और पिवोट की नोक को घिसने से रोकने के लिए हम लिफ्टिंग पिन और लिफ्टिंग लीवर का इस्तेमाल करते हैं। अगला है स्प्रिंग ब्रेक, इसको हम ब्रेक पिन भी बोलते हैं। जब हमें रीडिंग पढ़नी होती है तो अक्सर क्या होता है कि जो इसकी ग्रेजुएटेड डिस्क है, ग्रेजुएटेड डिस्क मूव करती रहती है, घूमती रहती है। तो ये जो ग्रेजुएटेड डिस्क घूमती रहती है, मूव करती रहती है, तो इसकी वजह से क्या होगा, हम किसी भी रीडिंग को बिल्कुल एक्यूरेट नहीं पढ़ सकते। उसको एक्यूरेट पढ़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उस ग्रेजुएटेड रिंग को स्थिर करना पड़ेगा। तो उस ग्रेजुएटेड रिंग को स्थिर करने के लिए हम ब्रेक पिन तथा स्प्रिंग ब्रेक का इस्तेमाल करते हैं। जब ब्रेक पिन हम लोग छोड़ देते हैं तो ये क्या हो जाती है, बिल्कुल फिक्स हो जाती है, ग्रेजुएटेड रिंग घूमना बंद हो जाती है। उसके बाद हम इसकी रीडिंग को पढ़ते हैं। तो ये केवल इतने ही आपके पार्ट थे, जो मेन पार्ट थे, इन सभी के बारे में मैंने आपको डिस्कस कर दिया। इन्हीं पार्ट से आपके बेसिक क्वेश्चन बनेंगे, तो इनको आप अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। अगली वीडियो में मैं आप लोगों के लिए इंडिविजुअल surveyor compass और prismatic compass दोनों को इंडिविजुअली डिटेल में बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.